हेलो एवरीवन, कल हमने बात की थी pollination के बारे में और pollination के टाइप के बारे में। ठीक है, pollination में हमने ये पढ़ा था कि जब क्या होता है, ट्रांसफ़र होता है पॉलन ग्रेन का स्टिग्मा में, तो इस प्रोसेस को ही हम क्या कहते हैं, pollination कहते हैं। ठीक है, और फिर हमने पढ़े थे pollination के टाइप जो कि थे मेनली तीन। ठीक है, फर्स्ट था ऑटोगेमी, ऑटो मतलब सेल्फ। ठीक है, जब क्या होगा, एक ही प्लांट का एंथर और एक ही प्लांट का स्टिग्मा होगा और उसमें pollination की जो प्रोसेस होगी यानी ट्रांसफ़र होगा पॉलन ग्रेन का स्टिग्मा में, तो और क्या होना चाहिए, सेल्फ मतलब सेम होगा अपना प्लांट। ठीक है, उसी में होगा, तो इसको हम सेल्फ pollination या ऑटोगेमी कह सकते हैं। ठीक है, इसमें भी हमने दो टाइप के फ्लावर देखे थे, एक तो होता है कैस्मोगेमस और दूसरे दूसरे होते हैं क्लिस्टोगेमस। देखो कैस्मोगेमस में हमने ये पढ़ा था कि वो ऐसे प्लांट होते हैं जो कि क्या होता है, एक्सपोज्ड होता है, जिसका एंथर और जो स्टिग्मा होगा वो एक्सपोज्ड होगा यानी खुला हुआ होगा। और दूसरे हमने पढ़े थे क्लिस्टोगेमस टाइप के, जिसमें क्या होता है, एंथर और स्टिग्मा दोनों ही क्लोज्ड होते हैं। ठीक है, सेकंड हमने पढ़ा था जियोटोनोगेमी। इसमें क्या होता है, एंथर तो जो एंथर होगा और स्टिग्मा होगा वो एक फ्लावर का ना होके अलग-अलग फ्लावर का होगा, पर जो फ्लावर होगा वो एक ही प्लांट का होगा, यानी एक ही प्लांट के जब अलग-अलग फ्लावर्स में क्या होगा, pollination की प्रोसेस होगी, तो इसे हम कहेंगे जियोटोनोगेमी। फिर थर्ड हमने पढ़ा था कैटेगरीज में जीनोगेमी की। इसमें क्या होगा, जब एंथर और स्टिग्मा दोनों ही डिफरेंट प्लांट का होगा। ठीक है, अगर क्या होगा, एंथर भी डिफरेंट प्लांट का होगा और स्टिग्मा भी डिफरेंट प्लांट का होगा, और जब इनके बीच में pollination का प्रोसेस होगा तो इसी को हम क्या कहेंगे, ऐसे प्लांट्स को हम जीनोगेमस प्लांट या ऐसे कंडीशन को हम जीनोगेमी कहेंगे। ठीक है, ये हमने कल पढ़ा था। तो आज पढ़ते हैं नया टॉपिक Agents of pollination. ठीक है, इसमें कह रहा है plants use two abiotic wind and water and one biotic agent to achieve pollination. देखो अगर हम pollination की एजेंट की बात करेंगे तो एजेंट मतलब वो लोग जो क्या करेंगे, इस काम को करेंगे। जैसे अलग-अलग चीज़ के एजेंट होते हैं, जैसे कुछ मकान दिलाने वाले एजेंट होते हैं, कुछ ज़मीन दिलाने वाले एजेंट होते हैं, तो वैसे ही जो क्या करेंगे, pollination कराने में अपनी हेल्प करेंगे वो लोग यहाँ पे क्या होंगे, उन्हीं को हम यहाँ पे एजेंट कहेंगे। जैसे कि प्लांट्स में अगर हम देखें तो एक होते हैं एबायोटिक, एबायोटिक मतलब जो नॉन लिविंग है और बायोटिक मतलब जो लिविंग है। तो एबायोटिक में क्या आ गई, विंड आ गया, वाटर आ गया, और बायोटिक में आ गए एनिमल्स। सारे के सारे एनिमल्स किस में आ जाएंगे, बायोटिक में आ जाएंगे। तो ये दो मेन एजेंट हैं जो क्या करते हैं, pollination को कॉज करते हैं या अचीव करते हैं, कराने में हेल्प करते हैं प्लांट्स की। ठीक है, इसमें कह रहा है only a Small portion of plants use abiotic agent. तो ये कह रहा है मतलब जो नंबर है अगर हम देखें तो पोर्शन काफ़ी छोटा है उन प्लांट्स का जिसमें क्या होता है एबायोटिक एजेंट्स का यूज़ होता है, यानी विंड और वाटर का यूज़ होता है। और ज़्यादातर क्या होंगे, एनिमल्स ही होंगे, यानी बायोटिक कंपोनेंट ही होगा जो क्या करेगा, pollination को कॉज करेगा। तो इसमें कह रहा है pollen grains coming in contact with the stigma is a chance factor, sorry change, uh, sorry chance factor in both wind and water. Pollen grain coming in contact with stigma, जब क्या होगा पॉलन ग्रेन कहाँ आएगा, कह रहा है coming in contact with stigma, जब पॉलन ग्रेन स्टिग्मा में आएगा तो इसमें क्या हो सकता है, दोनों फैक्टर हो सकते हैं, चांस होगा। देखो विंड भी हो सकती है और वाटर भी हो सकता है जो क्या करे pollination को कॉज करे। To compensate for this uncertainties and associated loss of pollen grain, the flower produce enormous amount of pollen when compared to the number of ovules available for pollination. देखो अगर हम, जो स्टिग्मा है उसमें जाएगा जब पॉलन ग्रेन तभी जाके हमारा क्या होगा, pollination होगा, ठीक है। तो पर क्या है, अगर इसका चांस अगर हमें कम करना है कि हमारी जो pollination है वो हो जाए, उसमें जो अनसर्टेनिटी है उसे कम करना है, तो इसलिए क्या करता है प्लांट बहुत एक ज़्यादा नंबर में पॉलन ग्रेन को प्रोड्यूस करता है, ताकि क्या हो, कोई भी मीडियम हो, चाहे विंड हो या वाटर हो, ये मतलब किसी भी तरह से मतलब क्या हो जाए, pollination हो जाए। तो इसलिए क्या करता है, एक ज़्यादा नंबर में क्या होता है, पॉलन ग्रेन को प्रोड्यूस करता है, कंपेयर करें हम किससे, तो ओव्यूल से, ठीक है, ताकि क्या हो जाए, ऐसे कुछ अनसर्टेनिटी ना आए। इसलिए क्या करेगा, लार्ज नंबर प्रोड्यूस करेगा। लार्ज नंबर प्रोड्यूस करने से क्या होगा, जो चांसेस होंगे pollination के वो ज़्यादा हो जाएंगे, ठीक है। आगे इसमें कह रहा है pollination by wind is more common amongst abiotic component. अगर हम pollination एबायोटिक कंपोनेंट की बात करें तो सबसे ज़्यादा किसके थ्रू होगा, विंड के थ्रू ही होगा एबायोटिक कंपोनेंट में, ठीक है। अगर एबायोटिक pollination में देखेंगे तो wind is more common. Wind pollination are required that the pollen grains are light and non-sticky so that they can be transported in wind currents. देखो अगर विंड pollination के थ्रू क्या होना है, pollination विंड के थ्रू pollination होना है, तो इसमें जो पॉलन ग्रेन्स होंगे उनको कैसा होना होगा, वो कैसे होंगे, लाइट होंगे, हल्के होंगे और नॉन स्टिकी, कहीं चिपकने वाले नहीं होंगे, ठीक है। नॉन स्टिकी होंगे और लाइट होंगे, तो जब विंड फ्लो करेगी तो ये क्या होंगे, हवा के बहाव के संग, विंड करंट के संग आसानी से बह के चले जाएंगे, ठीक है। They often Possess well exposed stamens so that the pollen are easily dispersed into wind current. तो ये क्या कह रहा है, ये क्या होता है नॉर्मली अगर हम देखें they often possess well expose stamen, इनका जो स्टेमन होगा वो क्या होगा, वेल एक्सपोज्ड होगा, मतलब ज़्यादा खुला हुआ होगा, ठीक है, एक्सपोज्ड होगा। तो इससे क्या होगा, so that the pollen are easily disperse, तो ये आसानी से क्या हो जाएँगे, बहाव में, हवा के बहाव के संग उड़ जाएँगे। And large often feathery stigma to easy trap air borne pollen grains, और इन क्या होंगे, लार्ज होंगे, और क्या होगा, इनमें फीदर होगा यानी पंख होंगे स्टिग्मा में, ताकि क्या हो जाए, ये हवा को आसानी से हवा के संग उड़ जाएँ, ठीक है, ठीक है, लार्ज होंगे और फीदरी इनके स्टिग्मा होंगे, ताकि क्या कर पाए, जो पॉलन ग्रेन है वो क्या कर पाए, यहाँ पे आसानी से ट्रैप हो जाए। जैसे ही अगर कोई प्लांट आ गया तो वहाँ पे आसानी से क्या कर पाए, वहाँ पे ट्रैप हो जाए, अपने आप को ट्रैप कर लें, तभी क्या होता है, ये ज़्यादा बड़े होते हैं और फीदरी होते हैं इनके स्टिग्मा, ठीक है। आगे कह रहा है wind pollinated flower often have a single ovule in each ovary and numerous flowers, uh, packed into an inflorescence. तो ये क्या कह रहा है, जो विंड पॉलिनेटेड फ्लावर्स होते हैं इनमें क्या होती है, सिंगल ओव्यूल प्रेजेंट होता है, हर ओवरी में क्या होगा, एक एक सिंगल ओव्यूल प्रेजेंट रहेगा। And numerous flower packed into an inflorescence, और क्या होगा, जो फ्लावर होंगे वो इन्फ्लोरेंस में पैक्ड होंगे, ठीक है। A familiar example is corn cob. The tassel you see are nothing but the stigma and style which wave in the wind to trap pollen grains. तो देखो आपने, अ, कॉर्न देखा होगा, मक्का कहते हैं जिसे, इसमें क्या होता है, जो टेसल होता है वो ऐसा होता है, तुमने कभी उसका पेड़ देखा होगा तो क्या होता है, ऐसा होता है। और ये क्या है, जो टेसल है वो क्या है, एक are nothing but the stigma and style, ये क्या है, स्टिग्मा और स्टाइल है, ताकि क्या कर पाएँ ये, which wave in the wind to trap pollen grains, ताकि ये क्या कर पाएँ, जो विंड के थ्रू जो फ्लो होके आएँगे, अ, पॉलन ग्रेन, उनको ये ट्रैप करने में इनकी हेल्प करेंगे, ठीक है। तो टेसल का यूज़ क्या होगा, ट्रैप करने के लिए पॉलन ग्रेन्स को, यही कहना चाह रहा है। आगे कह रहा है wind pollination is quite common in grasses. तो विंड pollination अगर हम कहेंगे किस में देखा आता है कॉमनली, तो हम कहेंगे ग्रासेस में देखा जाता है, ठीक है। आगे कह रहा है pollination by water is quite rare in flowering plants and is limited to about thirty genera, mostly monocotyledons. देखो pollination अगर वाटर के थ्रू होगा तो ये क्या है, बहुत ज़्यादा रेयर है कह रहा है, ठीक है। और किस में होगा, ये flowering plants में होगा तो ये थर्टी जेनेरा होंगे जिन तक ये लिमिटेड रहेगा, और बाकी सारे जेनेरा में किसके थ्रू होगा, विंड के थ्रू। तो ये इसके एग्जाम्पल अगर हम देखें तो एंजियोस्पर्म में भी जैसे मोनोकॉटिलेडन और डाइकोटिलेडन होते हैं, तो सिर्फ इसमें मोनोकॉटिलेडन होंगे जिसमें क्या होगा, वाटर के थ्रू pollination की प्रोसेस होगी, ठीक है।
As against this, you would recall that water is a regular mode of transport for the male gametes among the lower plant groups such as algae, bryophytes and pteridophytes. देखो हमने पहले भी पढ़ा था कि जो वाटर होता है वो क्या करता है, एक मीडियम की तरह अपने आप को यहाँ पे शो करता है ताकि क्या कर पाए, जो मेल गैमेट है वो फीमेल गैमेट तक पहुँच पाए। ठीक है, ये हमने किस में देखा था, एल्गी में देखा था, ब्रायोफाइट में और टेरिडोफाइट में देखा था। ठीक है, हमने इलेवेंथ में पढ़ा था ना, तो वही कह रहा है, It is believed particularly for some bryophytes and pteridophytes that their distribution is limited because of the need for water for transport of male gametes and fertilization. तो ये कह रहा है, ये ऐसा विश्वास भी किया जाता है कि जो कुछ ब्रायोफाइट्स हैं और टेरिडोफाइट्स हैं, इनमें क्या होता है, जो वाटर का जो नीड है वो बहुत ज़्यादा है, क्योंकि क्या करता है, वाटर ही यहाँ पे ट्रांसपोर्ट करता है मेल गैमेट को और फर्टिलाइजेशन में हेल्प करता है। Some example of water pollinated plants are, तो वाटर पॉलिनेटेड प्लांट्स कौन कौन से हैं, Vallisneria, Hydrilla which grow in fresh water, जो कहाँ ग्रो करते हैं, फ्रेश वाटर में ग्रो करते हैं, and several marine sea grasses such as Zostera. और इसके कुछ एग्जाम्पल क्या है, जैसे फ्रेश वाटर के ये हो गए, और, और जो मरीन है, समुद्र में होने वाली ग्रासेस हैं, वो क्या हो गया, उसका एग्जाम्पल यहाँ पे जूस्टेरा हो गया। आगे कह रहा है not all aquatic plants use water for pollination. सारे के सारे जो एक्वेटिक प्लांट्स हैं वो सभी वाटर को ऐसा यूज़ करें pollination के लिए, ऐसा नहीं है। ठीक है, in a majority of aquatic plants such as water hyacinth and water lily, the flowers emerge above the level of water and the pollination uh, and are pollinated by insect and wind as in the most of land plants. तो ये कह रहा है सभी में जो एक्वेटिक प्लांट्स हैं उनमें वाटर के थ्रू ही pollination होगा, ये सही नहीं है, क्योंकि क्या होता है, जैसे वाटर हाइनीच और वाटर लिली है, इनमें क्या होता है, जो वाटर होता है, ये फ्लावर्स होते हैं वो कहाँ जाते हैं, सी लेवल से थोड़ा या वाटर लेवल से थोड़ा ऊपर आ जाएँगे, और इनमें pollination किसके थ्रू होगा, या तो विंड के थ्रू या फिर इंसेक्ट के थ्रू होता है। ठीक है, आगे कह रहा है In Vallisneria, the female flower reach the surface of water by the long stalk and the male flowers or pollen grains are released on the water surface of water. तो कह रहा है जो वेलिसनेरिया है इसमें जो फीमेल फ्लावर होता है वो क्या करता है, reach the surface of water, ये वाटर की सरफेस तक पहुँच जाता है बाय अ लॉन्ग स्टॉक। इसमें क्या होता है, जो स्टॉक होता है वो काफ़ी लंबा होगा, लॉन्ग होगा, एंड the male flowers और pollen grains are released on the surface of water. और क्या होगा, जो मेल होगा वो क्या करेगा, पॉलन ग्रेन्स को रिलीज कर देगा वाटर की सरफेस में। They are carried passively by water current. और क्या होगा, धीरे धीरे पानी के संग बहते बहते ये कहाँ पहुँच जाएँगे, मेल फ्लावर मेल से फीमेल फ्लावर में पहुँच जाएँगे और वहाँ जाके क्या हो जाएगा, pollination हो जाएगा, ठीक है। तो ये भी एक एग्जाम्पल हो गया इसमें। Some of them eventually reach the female flower and the stigma. तो क्या होंगे, इसमें से कुछ जो होंगे वो क्या पहुँच जाएँगे, फीमेल फ्लावर में और फीमेल फ्लावर के स्टिग्मा में पहुँच जाएँगे, ठीक है। In another group of water pollinated plants such as sea grasses, female flowers flowers remain submerged in water and the pollen grains are released inside the water. अब कुछ क्या है, उनमें क्या होगा, जो वाटर pollination तो होगा बट उसमें क्या होगा, जैसे कि सी ग्रासेस हैं, इसमें फीमेल फ्लावर क्या रहेंगे, सबमर्ज रहेंगे वाटर में, ठीक है, डूबे हुए रहेंगे और पॉलन ग्रेन यहीं रिलीज होंगे और यहीं ये क्या कर लेंगे, pollination कर लेंगे। Pollen grains in many such species are long, ribbon like and they are carried passively inside the water. तो इनके पॉलन ग्रेन्स कैसे होंगे, लंबे होंगे, रिबन लाइक होंगे, जैसे कि रिबन, रिबन होते हैं वैसे होंगे। And they are carried passively inside water. और ये पानी क्या होगा, अंदर ही अंदर जाके क्या हो जाएगा, पानी में बहते बहते some of them reach the stigma, और ये कहाँ पहुँच जाएँगे, स्टिग्मा में पहुँच जाएँगे और pollination अचीव हो जाएगा। आगे कह रहा है in most of the water pollinated species pollen grains are protected from wetting by a mucilaginous covering. तो कह रहा है जो बहुत सारी स्पीसीज हैं उसमें क्या होता है, क्योंकि वाटर pollination तो होता है, वाटर के थ्रू pollination होगा, बट वो क्या करता है, अपने पॉलन ग्रेन को प्रोटेक्ट करने के लिए क्या करते हैं, ताकि वो गीले ना हो, वेट ना हो, इसके लिए क्या कर लेते हैं, अपने जो पॉलन ग्रेन है उसके चारों ओर एक म्यूसिलेजिनियस कवरिंग कर देते हैं, ठीक है। इससे क्या होगा, जो उनका पॉलन ग्रेन है वो सेफली पहुँच जाएगा। Both wind and water pollinated flowers are not very colourful and do not produce nectar. देखो क्योंकि क्या है यहाँ पे विंड और वाटर के थ्रू pollination है, ठीक है। pollination कौन कर रहा है यहाँ पे, कॉज एजेंट क्या है, वाटर होगा या फिर विंड होगी। तो ऐसे फ्लावर्स क्या होंगे, इनमें कलर्स भी नहीं होंगे और ना ही नेक्टर प्रोड्यूस होगा। क्यों, किस रीज़न से, क्योंकि क्या है, नेक्टर और जो कलरफुल होना है वो किसके लिए है, ताकि क्या है जो एनिमल्स हैं वो उसकी तरफ अट्रैक्ट हो। अब यहाँ पे ऐसा तो कुछ है नहीं, क्योंकि किसके थ्रू हो रहा है pollination, विंड और वाटर के थ्रू हो रहा है। विंड को तो ऐसा कुछ चाहिए नहीं कि कलर होंगे तभी विंड फ्लो करेगी, या वाटर को तो ऐसा कुछ चाहिए नहीं। बट अगर एनिमल्स के थ्रू अगर जब क्या होता है pollination होता है, तो वहाँ पे क्या होता है, फ्लावर्स काफ़ी कलरफुल होते हैं और नेक्टर प्रोड्यूस करते हैं। अभी हम पीछे पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखो ए डायग्राम में यहाँ पे लिखा है pollination by water in Vallisneria. देखो वेलिसनेरिया में हमने पढ़ा था ना, तो ये क्या है, फीमेल फ्लावर है। और क्या होगा, जब विंड के थ्रू होगा तो विंड क्या होगी, ये ऐसे घूमते घूमते स्टिग्मा यहाँ विंड में जाते जाते यहाँ pollination कॉज कर देंगे।
ठीक है, अब आगे है पेज नंबर थर्टी में है majority of flowering plants use a range of animals as pollinating agent. तो मेजोरिटी अगर हम देखें फ्लावर्स की तो pollination किसके थ्रू होगा उसमें, एनिमल्स के थ्रू। ठीक है, यहाँ एजेंट क्या होंगे, पॉलिनेटिंग एजेंट एनिमल्स होंगे, जैसे कि bees, butterflies, flies, beetles, wasp, ant, moth, birds, sunbirds and hummingbirds and bats are common pollinating agent. तो ये सारे के सारे क्या हैं, जो कॉमन पॉलिनेटिंग एजेंट हैं वो सब ये हैं। ठीक है, तो ये ना, अम, इनके डायग्राम है तो सभी क्या हैं, एनिमल्स ही हैं, छोटे छोटे इंसेक्ट हैं या बटरफ्लाइज हैं, बट इनके क्या हैं नाम अलग अलग है क्योंकि क्या है अलग अलग टाइप के होते हैं। ठीक है, डायग्राम देख लेना। Among the animals, insect particularly bees are the dominant biotic pollinating agent. तो सबसे ज़्यादा कॉज कौन करेंगी, बीज करेंगी। ठीक है, पॉलिनेटिंग एजेंट कौन होगी सबसे ज़्यादा, अगर हम इंसेक्ट की बात करें तो वो होंगी bees. Even larger animals such as some primates, lemurs, arboreal tree dwelling rodents or even reptiles, gecko lizard and garden lizard have also been reported as pollinator in some species. तो देखो अलग-अलग स्पीसीज में अलग-अलग क्या होते हैं, पॉलिनेटर होते हैं, pollination कॉज करने वाले एजेंट होते हैं। पर जैसे कुछ स्पीसीज़ हैं तो उनमें क्या होता है, प्लांट स्पीसीज़ में से प्राइमेट्स हैं। ठीक है, प्राइमेट्स में क्या आगे हम ह्यूमंस भी आ जाते हैं प्राइमेट्स में। ठीक है, प्राइमेट्स बहुत बड़ा ग्रुप है एक, तो उसमें जो ल्यूमर्स होते हैं एनिमल, ठीक है, वो भी क्या करते हैं, pollination कॉज करते हैं। आर्बोरियल रोडेंट्स मतलब आर्बोरियल क्या होंगे, जो पेड़ों में रहने वाले होंगे, ट्री ड्वेलिंग होंगे। रोडेंट जैसे कि गिलहरी होती है तो वो भी क्या करती है, pollination को कॉज कर सकती है। और इवन रेप्टाइल्स जैसे कि लिजार्ड होती हैं, छिपकलियाँ होती हैं, ये भी क्या करती हैं, एक पॉलिनेटिंग एजेंट के रूप में अपना क्या करती हैं, पार्टिसिपेशन करती हैं। ठीक है, आगे कह रहा है Often flowers of animals pollinating plants are specially, specially adopted for a particular species of animal. तो कह रहा है जो फ्लावर्स होते हैं जिनमें क्या होता है, एनिमल के थ्रू क्या होता है, pollination होता है, वो क्या होता है, अपने आप को थोड़ा अडेप्ट करते हैं for a particular species of animal, ताकि क्या करें वो जो एनिमल की जो स्पीसीज है उसके थ्रू वो अपने आप को कुछ थोड़ा बहुत अपने आप में अडेप्टेशन करते हैं, ताकि क्या हो, क्योंकि pollination उन्हीं के थ्रू हो रहा है तो वो कुछ ना कुछ अपने आप में अडेप्टेशन करेंगे। आगे कह रहा है majority of insect pollinated flower और large colourful fragment and rich in nectar. अब देखो अभी हमने पीछे पढ़ा था कि जिनमें विंड और वाटर के थ्रू pollination होता है वो क्या होते हैं, उनमें ना ही कलर होता है और ना ही वो नेक्टर प्रोड्यूस करते हैं। बट यहाँ पे क्योंकि क्या हो रहा है, इनमें इंसेक्ट है ठीक है। पॉलिनेटिंग एजेंट यहाँ पे क्या इंसेक्ट है, तो ये कैसे होंगे, लार्ज होंगे, बड़े होंगे, कलरफुल होंगे, फ्रेगनेंस होंगी इनमें और रिच इन नेक्टर, और इनमें क्या होगा, नेक्टर होगा, ताकि क्या कर पाएँ ये जो इंसेक्ट है उनको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर पाएँ, ठीक है। तो नेक्टर क्या होगा, नेक्टर क्या होता है, एक स्वीट लिक्विड होता है जो कि क्या करते हैं, प्लांट प्रोड्यूस करते हैं। When the flowers and, uh, sorry, when the flower are small, a number of flowers are clustered into an inflorescence to make them conspicuous. तो कह रहा है अगर वैसे तो फ्लावर्स क्या होंगे, बड़े होंगे, इंसेक्ट पॉलिनेटेड, अ, फ्लावर्स हैं तो, बट अगर क्या होंगे वो छोटे होंगे तो वो क्या करेंगे, आपस में क्लस्टर बना लेंगे, गुच्छा बना लेंगे, ताकि क्या कर पाएँ वो अपने आप को स्पष्ट रूप में दिखा पाएँ, ठीक है, अपने आप को क्लियर कर पाएँ, ताकि जो, अम, बीज हैं या इंसेक्ट है उनकी तरफ अट्रैक्ट हो पाएँ। Animals are attracted to flower by colour and और फ्रेगनेंस, या तो क्या कलर के थ्रू होंगे अट्रैक्ट या फिर उनकी फ्रेगनेंस के थ्रू अट्रैक्ट होंगे, ठीक है। The flower pollinated by flies and beetles secrete foul odour to attract these animals. तो जो फ्लावर होते हैं पॉलिनेटेड होते हैं किससे, फ्लाइज या बीटल्स के थ्रू होते हैं, तो ये क्या करते हैं, एक बैड स्मेल प्रोड्यूस करते हैं। एक फॉल ओडर मतलब ओडर तो स्मेल हो गया, फॉल ओडर मतलब एक बैड स्मेल प्रोड्यूस करते हैं ताकि क्या हो जाए, एनिमल्स और इनसे, अ, अट्रैक्ट हो जाए, ठीक है। आगे कह रहा है to sustain animal visit the flowers have to provide rewards to the animal. देखो जो एनिमल है ये हमें क्या करें, अ, फ्लावर्स में विजिट करें तो उसके लिए क्या करते हैं, रिवार्ड प्रोड्यूस करते हैं। जैसे अगर, अ, तुमसे मम्मी कहेगी कि अगर तुम इस बार फर्स्ट आए तो मैं तुम्हें साइकिल दूँगी या तुम्हें मोबाइल दूँगी, तो वो क्या हो गया, तुम्हें क्या मतलब कुछ करने के बदले तुम्हें कुछ रिवॉर्ड मिल रहा है, कुछ तुम्हें उस चीज़ का करेगा कुछ रिवॉर्ड मिल रहा है, तो तुम क्या करोगे उस चीज़ को करने के लिए तुम एक्साइटेड हो जाओगे और तुम करने के लिए क्या हो जाओगे, मतलब अपनी मेहनत करोगे, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे भी होती है कि जब प्लांट्स होते हैं वो क्या करते हैं, नेक्टर और अपने आप को इतना अट्रैक्टिव बना लेते हैं जिससे क्या होता है, फ्ला-, अ, जो, अ, इंसेक्ट है उनकी तरफ क्या होता है, अट्रैक्ट होते हैं। तो यही सब क्या है, इनके एजेंट, अ, जो पॉलिनेटिंग एजेंट है उनको यहाँ पे इन्होंने क्या दे दिया, एक रिवार्ड दे दिया, ताकि ये क्या कर पाएँगे, यहाँ आएँगे तो उन्हें नेक्टर मिलेगा, ठीक है, और इनको, अम, खाने के लिए नेक्टर मिलेगा, तो ये क्या करेंगे, इसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे। तो वही यहाँ पे ये क्या करता है, रिवार्ड देते हैं। तो ये नेक्टर और पॉलन ग्रेन है, ये क्या एस, एस यूज़ हो गया, रिवार्ड, ठीक है, floral reward. For harvesting the reward from the floral Flower the animal visitor come in contact with the anther and the stigma. देखो क्या है, क्योंकि उनको यहाँ पे रिवॉर्ड मिल रहा है तो जो एनिमल्स हैं वो क्या करेंगे, एनिमल विजिटर है यहाँ पे आएँगे और यहाँ पे कांटेक्ट होगा उनका किससे, एंथर और स्टिग्मा से, तभी जाके क्या होगा, स्टिग्मा में जब पॉलन ग्रेन आएँगे तभी तो जाके क्या होगा, pollination होगा। तो ठीक है, वही कह रहा है the body of animals gets a coating of pollen grain. जैसे ही वो एनिमल्स हैं वो यहाँ आएँगे तो उन पर क्या हो जाएगा, जो पॉलन ग्रेन है उनकी कोटिंग हो जाएगी। जैसे तुमने कभी फ्लावर्स को छुआ होगा तो तुम्हारे हाथ में क्या लग जाता है, एक अजीब सा स्टिकी स्टिकी चीज़ लग जाती है, तो वो क्या है, पॉलन ग्रेन है। तो वही कोटिंग क्या हो जाती है यहाँ पे एनिमल्स में भी हो जाती है। Which are generally sticky in animal pollinated flower. तो ये क्या होते हैं, स्टिकी होते हैं एनिमल पॉलिनेटेड फ्लावर्स में। When the animal carrying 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 pollen on its body comes in contact with stigma it bring about pollination. और जैसे ही ये पॉलन पॉलन में चले गए, पॉलन में जाके इनकी बॉडी में क्या चिपक गए, पॉलन ग्रेन चिपक गए। अब ये जाके कहाँ स्टिग्मा में बैठ जाएँगे, तो ये क्या कर देंगे, यहाँ पे pollination को कॉज कर देंगे। ठीक है, यही इनका क्या है, एक मैकेनिज्म है। आगे कह रहा है in some species floral rewards are in providing safe places to lay egg. An example is that of tallest flower of Amorphous Amorphophallus. तो ये कह रहा है कुछ स्पीसीज में क्या होता है, फ्लोरल जो रिवार्ड होता है उसमें ये चीज़ भी होती है कि आप क्या कर सकते हो, सेफ प्लेस मिल जाता है आपको अपने एग्स को ले करने के लिए। ठीक है, अंडे देने के लिए आपको क्या मिल जाता है, एक सेफ प्लेस मिल जाता है। जैसे कि किसका एग्जाम्पल है यहाँ पे, टॉलेस्ट फ्लावर है Amorphophallus. The flower itself it about six feet in height. Amorphophallus क्या है, टॉलेस्ट फ्लावर है, कभी पूछ लेंगे कि टॉलेस्ट फ्लावर कौन सा है, तो एमोरफेलस है जो कि सिक्स फीट है हाइट में। A similar relationship exists between a species of moth and plant yucca, where both species moth and the yucca plant cannot complete their life cycle without each other. तो अब जैसे अभी एमोरफेलस में पढ़ा था हमने, तो वैसे ही दूसरा एग्जाम्पल एक क्या है यहाँ पे, यक्का और एक मॉथ, जो प्लांट यक्का है और मॉथ का है, तो इनमें क्या होता है, जो बोथ स्पीसीज होती है यक्का भी और प्लांट भी, सॉरी प्लांट यक्का भी और मॉथ भी, ये दोनों अपनी जो लाइफ साइकिल है एक दूसरे के बिना कंप्लीट नहीं कर सकते हैं। मॉथ को क्या चाहिए, यक्का का प्लांट चाहिए और यक्का प्लांट को मॉथ चाहिए, ताकि क्या हो पाए, उनकी जो लाइफ साइकिल है वो कंप्लीट हो पाए। ठीक है, आगे कह रहा है the moth deposits its egg in the locule of ovary and the flower In turn get pollinated by moth. The larva of moth come out of the egg as a seed start developing. तो ये क्या कह रहा है, अभी हमने पढ़ा था कि यक्का और जो मॉथ है उनकी जो क्या लाइफ साइकिल दूसरे के बिना कंप्लीट नहीं होती है। तो इसमें क्या होता है, जो मॉथ होता है वो क्या करता है, अपने एग डिपॉजिट करता है लोक्यूल में, ओवरी के लोक्यूल में, और जो फ्लावर होता है वो क्या करता है, in turns get pollinated by moth, और क्या होता है, पॉलिनेटेड हो जाता है मॉथ के थ्रू। ठीक है, वो अपनी एग ले करेगा और यहाँ पे क्या कर देगा, उसको साथ साथ ही पॉलिनेटेड भी कर देगा। फिर क्या होगा, जो लार्वा होगा मॉथ का वो कहाँ जाएगा, come out in of egg. जो लार्वा होगा वो बाहर आ जाएगा जब क्या होगा, सीड डेवलप करना स्टार्ट कर देगा उस टाइम पे। ठीक है, तो इस टाइप से ये दोनों क्या करते हैं, एक दूसरे की लाइफ को कंप्लीट करते हैं, एक दूसरे की लाइफ साइकिल को कंप्लीट करते हैं। आगे है, why don't you observe some flowers of flowering plants और any other available to you. तो कह रहा है आप कुछ जो flowering plants हैं उन्हें आप ऑब्जर्व क्यों नहीं करते हैं, जैसे कि हमारे पास कुकुम्बर है, मैंगो है, पीपल है, कोरिएंडर है, पपाया है, ओनियन है, लोबिया है, कॉटन है, टोबैको है, रोज़ है, लेमन है, यूकेलिप्टस है। ठीक है, तो आप सबके कह रहे हैं इन सबको आप ऑब्जर्व करो, दिन के अलग अलग टाइम में आप इनकी क्या देखो एक्टिविटीज़ देखो कि इनमें कौन सा प्लांट जो वो है पॉलिनेटिंग एजेंट है वो आ रहा है, एनिमल जो आ रहा है, या फिर कोई इंसेक्ट आ रहा है। तो इस टाइप से वही बातें कर रहे हैं यहाँ पे। Try to find out which animal visit them and whether they could be pollinated. ठीक है, वही कह रहा है you will have to patiently, uh, patiently observe the flower over a few days and a different time of days. तो ये कह रहा है आप अलग अलग टाइम पे देखो और देखो कि कौन आता है वहाँ पे pollination करने, कॉज करने के लिए। You could also try to see whether there is any cor-, cor-, correlation in the characteristic of a flower of animal that visited. तो ये कह रहा है क्या कोई करेक्टरिस्टिक तो नहीं है यहाँ पे जो फ्लावर है उसमें कोई जो एनिमल आ रहा है उसके लिए। Carefully observe if any other, any of the visitors come in contact with the anther and the stigma, as only such visitors can bring about pollination. Many insect may consume pollen और nectar without bringing about pollination. तो ये कह रहा है जैसे यहाँ पे तो क्या है pollination कॉज करते हैं, पर कुछ इंसेक्ट ऐसे होते हैं जो बिना बात के ही क्या करते हैं, पॉलन और नेक्टर को कंज्यूम करते हैं। ठीक है, इन जो सच फ्लोरल विजिटर्स हैं, जो ऐसे फ्लोरल विजिटर हैं जिनका कोई पॉलन, pollination में कोई यूज़ नहीं है, उनको हम क्या कहते हैं यहाँ पे पॉलन या नेक्टर रॉबर। ठीक है, मतलब जो क्या कर रहे हैं पॉलन और नेक्टर की चोरी कर रहे हैं। ठीक है, You may or may not be able to identify the pollinators, but you will surely enjoy this effort. तो कह रहा है ज़रूरी नहीं है कि आपको पता ही चल जाए कि इसमें pollination किसने कॉज किया है, बट क्या है ये आपको एक एंजॉय, आप इसको एक एंजॉय कर सकते हो, वही कहना चाह रहा है। ठीक है, तो ये हो गया है आज के लिए। कल से हम पढ़ेंगे आउटब्रीडिंग डिवाइसेस, फिर उसके बाद ज़्यादा बड़ा नहीं है चैप्टर, फिर उसके बाद से हम थर्ड चैप्टर स्टार्ट करेंगे। ठीक है।